I am Siddhartha Sarin और आज हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश कॉलेज एंट्रेंसेस HPCET के बारे में जो कंड़क्ट कराती है हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवरस्टी इस एक्जाम में एड्मिशन सिर्फ वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिनकी प्रफाइल B.Tech, M.Tech, B.Pharmacy, B.Pharmacy, M.C.A. या M.B.A. है इस एक्जाम को एप्लाई करने से पहले में ये एड्वाइज दूँगा कि पहले आप इस एक्जाम के सही eligibility चेक करें तब ही इसको एप्लाई करें JEE mains वालों को इस test देने की जरुवत नहीं होती ये candidates direct admission ले सकते हैं और इस exam के application fees की अगर हम बात करें तो general category की रुपीज 1550 होती है बाकी SC, ST, BPL की रुपीज 1400 होती है और ये fees online पे करी जाएगी हाई मैं हूँ सिदार्ता सरीन और अब हम बात करेंगे HPCT exam की eligibility के बारे में ये वीडियो आप ध्यान से देखें और अच्छे से इसकी eligibility समझें ऐसा करने से आपको इस exam के application form को फिल करने में बहुत help मिलेगी आपको eligible होने के लिए बारवी class में 45% से ज्यादा marks चाहिए और अगर आप किसी result category के हो तो आपको 40% marks चाहिए होंगे और उसके साथ आपको chemistry, biotechnology, biology और technical vocational subjects लेने पड़ेंगे तीसरी बात JEE means qualifiers direct institute में admission ले सकते हैं उन्हें ये exam देने की जरूरत नहीं है हमने syllabus का पूरा link description में दिया हुआ है अब हम बात करेंगे HPCET exam के exam pattern के बारे में ये exam offline mode में होता है जिसमें total questions 150 होते हैं इस exam को पूरा करने के लिए candidates को 180 minute दिये जाते हैं इस exam में सभी question objective type होते हैं और अगर हम इस exam की marking scheme के बारे में बात करें तो हर सवाल के answer पर दो marks मिलेंगे और हर गलत answer पर minus 0.5 deduct हो जाएंगे इस exam में 3 section होते हैं physics, chemistry और maths इस exam के सारे syllabus का link हमने description में दे रखा है दिरी के लूणया के अरलए खशेए 128 आमार एफ रखा है में अभणत करें 15% तो हर दो लंग कर दो कम ए बार है मैं हुँ सिधारतर सरीन और हम अब HPCET exam के tips and tricks के बारे में बात करेंगे इस exams की तयारी करने से पहले आपको सारी information जैसे exam pattern, syllabus, etc. जो की conducting authority ने दी है उसे ध्यान दे exam के preparation के लिए अपने time को manage और utilize करें अपने preparation schedule में इस exam को clear करने के लिए अच्छी book ही refer करें इससे आपको चीजे समझने में आसानी होगी और ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें handmade notes बनाने की इसे करने से आपकी concepts और basics और अच्छे से clear हो जाएंगे और सबसे जरूरी बात जब आप तयारी करने होंगे तब आप अपनी practice के लिए कोई भी online test attempt करें इसे करने से आपको अपकी खामिया पता चलेंगी practice करने के लिए आपको मैं recommend करूंगा कि youth for work के online mock test attempt करें यह बहुत ही easy और understanding है और यह improve करती है exam को करने के लिए speed और accuracy करने करने में महिंगा कि आपकी और पहल Aww amazon झाल झाल